बाद अब कॉंग्रिस के पूर्वध्यक्ष राहूल गांधी ने मनिपूर से भारच जोडो निया यात्रा की शुरुआत की है। राहूल गांधी एक दिन की यात्रा कर शुके हैं। मनिपूर में यात्रा के पहले दिन लोगों में काफी उच्छा देखने के लिए मिला। लेकिन भारच जोडो यात्रा की तरह राहूल गांधी पैदल सफर नहीं कर पा रहे। राहूल गांधी की यात्रा कहने को तो हाइब्रिड है यानि कुछ दूरी पैदल और बागी सफर बस से। लेकिन मनिपूर में सुरक्षा कारणों से उन्हें बस से ही जाधतर सफर तै करना पड़ रहा है। बतादे मनिपूर में दो समदायों के बीच हिंसा पिछले कई महिनों से जारी है। इसी कारण से मनिपूर सरकार ने सुरक्षा का हवाला दे कर कॉंग्रिस को भारत जोडों या यात्रा के लिए बड़ी रैली की इजाज़त नहीं दी। सुरक्षा कारणों से राहूल गांधी को भी अपनी यात्रा बस से करनी पड़ रहे है। यात्रा के दौरान भारी संख्या में सुरक्षा बल के जवान तैनात किये गए है। यात्रा के पहले दिन जब राहूल गांधी अचानक बस से उतर कर लोगों से मिले तब सुरक्षा में टना जवानों के हाथ पाउं खूल गए। राहूल गांधी को बस से उतरता दे जवानों ने उन्हें तुरंग बस में वापस जाने के लिए कहा। इस घटना का एक वीडि बतादे मनिपूर के थोमल जिले के खेंजुम इलाके में रविवार को कॉंग्रेस की भारत जोडो निया यात्रा की शुरुआती गए कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिकार जुन खड़के ने राहुल गांधी को तिरंगा सौप कर पंद्रा राजियों से गुजरने वाले इस यात्रा की अगवाई की जिम्मेदारी सौपी ये यात्रा 6713 किलोमीटर की दूरी तैक करने के बाद 20 मार्श को मुंबई में समाप्त होगी इस दोरान राहुल गांधी 60-70 कांग्रिस नेताओं के साथ बस से ही ये दूरी तैक करेंगे प्रमुक जगाओं पर राहुल गांधी पैदल मार्श भी करेंगे करेंगे